कृष्ण नगरी माथुरा में तीन माह पहले एक सैनी के घर अग्याच चोरू ने वारदार को अंजाम दिया था जिसका पुलिस अभी तक खुलासा नहीं कर पाई जिसको लेकर लोगों में आक्रोश नज़र आ रहा है वही पिरिक में प्रिशासर से गुहार लगा कर आग्यों के अगलाफ कारवाई करने की मांग की मेरे घर पे आठ अपरेल दोजार इकीस में चोरी हुई थी रात में तो उसकी मेरे रिपोर्ट नव अपरेल को सुबह करवाई है थाना मगोर ना में मैं तब से लेकर करण और आज तक मैं चकरी कार रहा हूं मेरी चोरी का खुलासा नहीं बचो जाता पर परिशान हो कि तुम heiteit का क्यों नहीं मोरण में से करता यह जो रहे हैं मैं आर्मी से एक सर्विसमें prol сचों यहां से लिटर दिला रहा हूं सबसे नामने जंसन वी रैपोर्टी है वहाँ से कंभलोर क्या बेज रहेंगे अंतल् Ran तरक काम नहीं किया रहा है क्यों इसको डील मेंटूर मेरा मेरा मेरी मेन लाइसिट फूर्टी करने गया तक्रीबी थाहां दश्य राइक दरसल मामला थाना मगोर्रा के गाउं बोरपा का है जहां 8 अपरेल को पूर सैनेग बलदेव सिंग के घर पर अग्याद छोरों ने एक लाइसेंसी पिस्टिल समेट करीब 20 लाग रुपे के जेवरातों पर हाथ साफ कर छोरी की घटना को अंजाम दिया था सूचना पर पहुचे पुलिस ने घटना स्थल का मौका मौयना कर जाच परताल में जब पीडित ने थाना मगोर्रा में चोरी का मुकर्दमार दर्श कराया था वही पेड़ित बलदेव सिंग का कहना है कि तीन महापूर मेरे घर में चोरी हुई चोरी की घटना में पुलिस में अभी तक कोई खुलासा नहीं किया और मैं ठाने के चक्टर लगा लगा कर ठक गया हूँ और सियम पोर्टल भी शिकायद दर्श कराई थी लेकिन ना तो कोई सुनवाई की गई और ना ही पुलिस में कोई कारवाई की अगर जल्द ही मेरे घर में गोई चोरी के घटना का खुलासा नहीं हुआ तो मैं और मेरा परिवार ब्रामिलो सभे एसेसी कार्याले पर ना देंगे